नमस्कार जी, मैं हूं पुनीत, आप देख रहे हैं Astro OPD. इसी प्रोग्राम में आपका तहे दिल से स्वागत करते हैं। एक बार फिर से हाजिर हैं आपके सामने। अब जब भी कुछ चेंजेस होते हैं तो आपको तैयारी करने का मौका मिल जाता है। तो आपको कैसे पता लगेगा कि क्या बदलने वाला है? आपकी कुंडली में कुछ बदलेगा, आपकी जिंदगी में कुछ बदलेगा, क्योंकि Rahu केतु का ट्रांजिट होने जा रहा है और जब ये ट्रांजिट होता है तो उससे क्या होता है ये जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो आपको बता दें कि नीचे जो नंबर्स हैं ये आपके लिए हैं, आप कभी भी अपॉइंटमेंट के लिए फोन कर सकते हैं, चाहे टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट हो या फिर मिलने के लिए आना हो। गुड लक रिपोर्ट के बारे में बात होगी, टिप ऑफ द डे के बारे में बात होगी, लेकिन अभी ट्रांजिट के बारे में जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। स्वागत कर लेते हैं, बहुत बहुत स्वागत है सुनील जी।
नमस्कार पुनीत
आज Rahu के बारे में बात करनी है क्योंकि Rahu और केतु दोनों ही दोनों ही ट्रांजिट ले रहे हैं, तो ऐसे में आज Rahu के बारे में मुझे लगता है बात करते हैं क्योंकि एपिसोड उसी में चला जाएगा।
जी। जी जी
क्या फर्क आने वाला है सुनील जी जिंदगी पे?
जी, बहुत बड़े चेंजेस हैं जी, क्योंकि ये मेजर ट्रांजिट्स हैं, बड़े ट्रांजिट हैं और इनका ट्रांजिट बहुत लंबा रहता है, अठारह महीने का इनका जो पीरियड रहता है। सो डेढ़ साल आप मोटा मोटा पकड़ के चले हम, पूरा डेढ़ साल जो है आपका ये चेंजेस दिखा दिखेंगे आपको जो होने जा रहे हैं। हालांकि अप्रैल में, अप्रैल बहुत एक ख़ास महीना है, वैसे भी वैसे भी कैसे मार्च में क्लोजिंग्स होती हैं और अप्रैल से नया साल शुरू होता है, इकोनॉमिक ईयर जो होता है वो शुरू होता है। और वैसे इस साल अप्रैल 22 में जो चेंजेस होने जा रहे हैं दो हज़ार बाईस में, अप्रैल में Rahu Ketu transit होगा ही होगा, जुपिटर का ट्रांजिट रहेगा, तो हलचल काफ़ी ज़्यादा रहेगा। और ये हलचल किस तरह का रिजल्ट लेके आएगा वो मैं आपको आज थोड़े से मैंने एनालिसिस किए हैं जो मैं बताना चाहूँगा सबके लिए कि क्या असर आपके ऊपर इसके ऊपर इसका आने वाला है। एक प्रेडिक्शन की थी जब किसानों का फैसला हुआ, उससे दस दिन पहले एक प्रेडिक्शन की थी, वैसा ही वो जब मैंने एनालिसिस किया तो वैसा ही हुआ। किसानों के मुद्दे जो चल रहे हैं उसमें अब कुछ क्लोजर होता हुआ इस पीरियड में दिख रहा है, कुछ फेवरेबल क्लोजर होगा जो सभी के हितों में होगा और किसानों के हितों में तो जरूर होगा। एक प्रेडिक्शन की थी कि अभी राजा की गलती की वजह से जनता को भुगतना पड़ेगा, राजा की गलतियों का खमियाजा जनता को भुगतना पड़ेगा। राजा कौन है? किसी भी देश की रूलिंग पार्टी, किसी भी देश की रूलिंग सरकार। तो दोनों का नेचर में अपोजिशन होना बहुत बड़ा घटनाओं की तरफ संकेत दे रहा है। शनि का इस नक्षत्र में जाना वर्ल्ड वाइड बहुत सारी घटनाएं देखने को मिलेंगी। और जब ये रशिया यूक्रेन की वॉर शुरू हुई, उससे कुछ दिन पहले मा, मान के चलिए कि दस के बारह दिन पहले की ये रही होगी मेरी प्रेडिक्शन, और वो जो कहा गया था वही चीज़ शुरू होगी कि दो राजाओं की गलतियों में देश पिस रहा है और पूरे संसार को उसका नुकसान जो है झेलना पड़ेगा। महंगाई बढ़ेगी, नुकसान होंगे। हमारे भारतीय जो छात्र हैं वहाँ फंसे हुए हैं, वो अलग से फंसे हुए हैं। हालांकि गवर्नमेंट कुछ कोशिश कर रही है उनको बाहर निकालने की। तो मैं सबकी वेल बीइंग की एक जो है मेरी तरफ से एक ईश्वर के आगे प्रे है, प्रार्थना है कि सभी ठीक ठाक अपने घर में पहुँचे और किसी तरह का भी कोई जान का, कोई माल का नुकसान ना हो किसी का भी। सो, ये जो ट्रांजिट होने जा रहा है rahu का, rahu जा रहे हैं मेष राशि में। rahu 18 महीने टॉरस में रहे और वृष में रहे, शुक्र की राशि में रहे और अब ये जा रहे हैं मेष में। हालांकि rahu शुक्र की राशि में उच्च के हो जाते हैं, डिज़ायर्स की राशि है और डिज़ायर्स के कारका भी हैं। दो नंबर शुक्र जो है डिज़ायर्स के कारका भी हैं, वहाँ rahu था, उथल पुथल बहुत रहा। सो, अभी जो ट्रांजिट होने जा रहा है, पहले हम दोनों चीज़ों को समझते हैं, इस राशि को, फिर इस प्लेनेट को, फिर इसका कॉम्युलेटिव एक आ, मैं आपको निष्कर्ष बताऊंगा क्या निकल के आएगा। सो, rahu एरीज में 12 अप्रैल 2022 को ट्रांजिट करेगा। लगभग समय होगा इसका इंडियन टाइम के हिसाब से बात करूं तो साढ़े दस सुबह का टाइम होगा, दस बज के छत्तीस मिनट के आसपास इनका ट्रांजिट हो जाएगा एरीज में। सो, एरीज राशि किस चीज की राशि है? एरीज राशि के मालिक कौन है? इसके मालिक हैं मंगल। राशि कैसी है? ये राशि बहुत गर्म राशि है। ये राशि मार्शल साइन है। ये राशि मंगल को रिप्रेजेंट करती है। ये वो अग्नि है जिसका जिस जिसका फैलाव बहुत ज़्यादा है। जो सूर्य की अग्नि होती है वो बड़ी बैलेंस्ड होती है। जो मंगल की अग्नि है वो बहुत फैली हुई अग्नि होती है। अब rahu यहाँ पे एंटर करेगा। rahu को, rahu क्या है ये भी बताता हूँ आपको। एक नंबर राशि जो है वो राशि आपकी सेल्फ की है, आपकी बॉडी की है, आप खुद, आपका शरीर है। सो rahu बैठने जा रहा है सर में। काल पुरुष की कुंडली में नेचुरल जो डी वन चार्ट होता है उसका एक नंबर राशि है, लगन में rahu आने वाला है। rahu बैठेगा सिर पे। सो ये टाइम है कुछ करने का, ना कि ख्याली पुलाव बनाने का, क्योंकि rahu लगन में ख्याली पुलाव भी देता है। ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, मैं ये करके दिखाऊंगा, वो करके दिखाऊंगा। छोटे छोटे बच्चे के पर कहते हैं कि मैं ये करूंगा बड़ा होके, मैं ये करूंगा बड़ा होके। हालांकि वो करें या ना करें, लेकिन बातें करते हैं। सो भ्रम की, भ्रम का माहौल पैदा होगा। राशि तो होगी अग्नि, राशि तो होगी मार्शल साइन, और ये जो rahu है, rahu जो है, ये इसका तो सीधा सीधा मतलब है डिजायर्स, लिमिटलेस डिजायर्स।
वो हर चीज चाहिए जो आप, जिसकी आप, आपकी नजर पड़ती है। Rahu जहां जाता है उन चीजों को एक्सपेंड कर देता है, बड़ा कर देता है। इंसान की सोच बड़ी हो जाती है और ये गलत नहीं है, लेकिन तरीका क्या रहेगा वो बहुत सोचने वाली चीज है, वो बहुत समझने वाली चीज है। तरीका सही भी हो सकता है, तरीका गलत भी हो सकता है। Rahu जब लगन में आएगा, Rahu जब एक नंबर राशि में आएगा, खास करके मेष में, तो इंसान की सोच बड़ी होगी, सोच बड़ी होगी, कुछ बड़ा करके दिखाना है। ऐसे लोग, इनके कई बार आप देखिएगा, जिनके नेटल चार्ट में इटसेल्फ Rahu मेष में होता है, उन लोगों का वेयरिंग स्टाइल देखिएगा, कपड़े डालने का स्टाइल देखिएगा, बड़ा सा बड़ा ब्रांड डालेंगे, दिखावे वाला, इंटरनेशनल ब्रांड, बड़े से बड़े ब्रांड। Rahu सोच, ये सोच देता है। जहां तक इंसान की का बस चलता है वहां तक इंसान सोचता है, गाड़ी लूंगा तो बहुत बड़ी लूंगा, छोटी नहीं लूंगा, बड़ा ब्रांड लूंगा, चाहे रखी छोटी सी गाड़ी हो, लेकिन सोच कहीं ना कहीं ट्वेंटी फोर बाई सेवन चलती रहेगी कि कुछ बड़ी गाड़ी लेनी है, बड़ा ब्रांड लूंगा, आगे जाके कुछ बड़ा करूंगा। इन लोगों का खास करके इनके लोगों के घर में जाइए, जिन जो हेड ऑफ द फैमिली खास करके होते हैं, अगर Rahu एरीज राशि में है तो इन लोगों के दरवाजे जो होते हैं, जो दरवाजे होते हैं वो बड़े होते हैं, वो ऊंचे होते हैं, चुगाठें ऊंची होती हैं। आमतौर पे आ, सर्दियों में और गर्मियों में कई बार लकड़ी का साइज बढ़ता छोटा बड़ा बढ़ता है या हो जाता है, छोटा हो जाता है। जहां Rahu आपके एरीज में हो, आप देखिएगा अगर हेड ऑफ द फैमिली है, इनके घर में खिड़कियां खिड़कियां बंद होने में दिक्कत आएगी, एक्सटेंशन ऑफ वुड हो जाता है वेदर की वजह से, वो फिर चिरवाना पड़ता है, छिलवाना पड़ता है, लकड़ी का दरवाज़ा फिर बंद होता है या लकड़ी की खिड़की फिर बंद होती है। सो सोच बड़ी, Rahu सिर पे बैठने वाला है, सिर वाली राशि में बैठने वाला है। फेक अपॉर्चुनिटीज बहुत आएंगी, बच के रहिएगा। फेक प्रोमिसेस मत कीजिएगा किसी को। यहाँ ये टाइम है आप फेक प्रोमिसेस करेंगे, हालांकि ये नेचुरल टेंडेंसी है प्लेनेट की, लेकिन कहीं ना कहीं हमें अगर गाइड मिले, कोई गाइडेंस करने के लिए मिल जाए, कोई गाइड मिल जाए, एटलीस्ट हमें पता लग जाता है कि हमें क्या करना क्या नहीं करना। फेक अपॉर्चुनिटीज आएंगी, आपकी तरफ से फेक प्रोमिसेस हो जाते हैं, वो आपको नहीं करने, अवॉइड करने हैं। फेक प्रोमिसेस खराब करेंगे और आगे जाके तंग करेंगे। इस पीरियड में आप कुछ बड़ा करने का प्लान करेंगे, इसमें बड़ी इन्वेस्टमेंट लगाने का प्लान करेंगे। यहां तक सोचेंगे कि मैं लोन उठा लेता हूं, लेकिन करना कुछ बड़ा है, छोटा नहीं करना। बहुत सारे लोग इस टाइम पे नौकरी छोड़ने वाले हैं, बहुत सारे लोग व्यापार छोड़ के नौकरी में जाने वाले हैं, और बहुत सारे लोग नौकरी छोड़ के व्यापार में जाने वाले हैं, क्योंकि ये प्रोसेस चलता आ रहा था तीन चार पांच महीनों से आपके दिमाग में चीज चल रही थी कि ये मैं करूंगा, मैं नौकरी छोड़ दूंगा। अब ये बिना सोचे समझे नौकरी छोड़ने वाली है।
नौकरी छूटेगी, कुछ आप बड़ा करेंगे, ये आपके दिमाग में आने वाला है। तो ये वो टाइम है जब आपकी नौकरी छूटेगी, ये वो टाइम है जब बिजनेस बंद होगा और नौकरी में चले चले जाएंगे लोग, जिनकी तीन चार पांच महीने से प्लानिंग चल रही थी। अब वो टाइम है जब आपका टाइम, ये जो चीज़ है वो इनिशिएट हो जाएगी, वो बन जाएगी एकदम से। मैं ये नहीं कह रहा कि बारह अप्रैल को ही हो जाएगा, बारह अप्रैल से धीरे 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 करके जो हैपनिंग्स होती हैं वो धीरे धीरे करके होती हैं, कड़ी से कड़ी जुड़ती है। तो ये अब बिग चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा हेल्थ पे बहुत ध्यान रहेगा आपका, अपने आप को बहुत फोकस करोगे आप कि मैं अच्छा दिखूं, सुंदर दिखूं, बाहर से भी अंदर से भी। हालांकि rahu बाहर की चीजों को ब्यूटीफाई ब्यूटीफाई करता है, लेकिन यहां पे आपको अपने इंटरनल बॉडी का भी ध्यान रखना है, इंटरनल शरीर का भी ध्यान रखना है। जंक फूड बढ़ेगा, जंक फूड खाना बढ़ेगा, खाना नहीं बना चलो एक, एक काम करते हैं आज बाहर से ऑर्डर करते हैं, ये ज्यादा होने वाला है। बाहर का फूड अवॉइड कीजिएगा। Rahu junk food, Rahu easiness अपने आप करते हैं, अपने आप हो जाएगा, करने मेहनत करने की जरूरत नहीं है। ऑर्डर करो आ जाएगा, घर पे आ जाएगा। प्लेट्स किचन से लेके रखने तक का एफर्ट नहीं होगा, वो भी आप कोई और ही लेके सामने रखते, ऐसा होने वाला है। फिटनेस का बहुत ध्यान रखना होगा। अगर बहुत दिनों से सोच रहे हैं जिम जाऊंगा, वॉक करूंगा, जूते लेके रखे हुए हैं, साइकिलिंग करूंगा, साइकिल लेके रख लिया, सब कुछ कर लिया, लेकिन कर नहीं पा रहे, तो दिस इज द टाइम आपको करना पड़ेगा। वरना ये इतनी अनबैलेंस्ड फायर है, ये सोच तो देगी लेकिन सोच जब पूरी नहीं हो पाएगी तो आप फ्रस्ट्रेशन में चले जाओगे। सो, इस फ्रस्ट्रेशन को बैलेंस करने के लिए, इस अग्नि को बैलेंस करने के लिए, हालांकि ये अनबैलेंस्ड अग्नि है, इसको बैलेंस करने के लिए आपको मंथन करना पड़ेगा, अपना चिंतन करना पड़ेगा, मेडिटेशन करनी पड़ेगी। लोग पिछले चार पांच महीनों से ना, आप थोड़ा सा गौर कीजिएगा, चार पांच महीनों से ना दिमाग में चीजें चल रही हैं, करना है करना है करना है, नौकरी चेंज करनी है, बिजनेस चेंज करना है, बिजनेस में एक्सपेंशन करना है, मुझे फिटनेस के लिए कुछ करना है, मुझे खाना कम करना है, मुझे अपना वेट लॉस करना है, मुझे अपनी स्किन का ध्यान रखना है। दिस इज टाइम आपको करना पड़ेगा। अब नहीं करेंगे हालात ऐसे बन जाएंगे, आपको मजबूरी में करना पड़ेगा। और हेल्थ फिटनेस के अलावा आपको अपनी आ, आपको ये, क्योंकि rahu जब लगन में हो तो ये लोग हीलर्स होते हैं। Rahu जिसकी नेटल चार्ट में भी rahu जिसमें का मेष राशि में है, ये हीलर्स हैं। आप खुद देखिएगा, आपको खुद महसूस होगा कि आप लोगों की मदद कर देते हो और आपकी मदद से लोगों को फायदा हो जाता है। Rahu इन मेष, दे आर हीलर्स, ये हीलर है। सो, क्योंकि मेष राशि ही हीलिंग की राशि है, सो, ये हीलर्स होते हैं। ये हीलिंग का अब आपको मौका मिलेगा, लोगों की मदद करने का मौका मिलेगा, लोगों को सपोर्ट करने का मौका मिलेगा। ये कीजिएगा, ये आपकी जो है, ये आपका rahu की ड्यूटी रहेगी, rahu का मेष में आने की ड्यूटी रहेगी आपके लिए, ये आपको करना है। सो, ऐसे ऐसे सर्कमस्टांसेस जो मैं बता रहा हूँ ऐसे आए तो कृपया आप इनको कीजिएगा। और जो आप थॉट्स को सिर्फ थॉट्स में चल रहा था, इसको अब आप एक्शंस में लेके आइए। दिस इज अ टाइम जब आपके थॉट्स से निकल के आपको अपनी उस ख्याली दुनिया से बाहर निकल के आपको अपनी इनिशियल और एक्शन वाली दुनिया में आना है।
एक्शन वाली दुनिया अपनी आपकी स्टार्ट करनी है, एक्शन स्टार्ट करने हैं, एक्शन करने हैं और चीज़ों को स्टार्ट करना है। मेष राशि ये ज़ोडिएक की पहली राशि है और सबसे पहली राशि है और यहाँ आपको सेल्फ करेक्शन करनी पड़ेगी। अब अपनी करेक्शंस करनी है खुद की, आपको खुद को बैलेंस करना पड़ेगा, खुद की करेक्शंस करनी, खुद की कमियों को देखना पड़ेगा। यही टाइम है जब आपकी खुद की कमियां, 18 महीने ये ऐसे हैं, खुद की कमियां दूर करके अपने आप को, आपको सेल्फ एनालिसिस करके इस चीज़ से बाहर लेके अपने आप में करेक्टिव जो मेजर्स हैं वो करने पड़ेंगे। राशि है हेल्थ की, एक नंबर राशि आपकी शरीर है, आपका हेल्थ भी है। हेल्थ का बहुत ध्यान रखिएगा। मैंने कहा जंक फूड, जंक फूड बहुत अवॉइड कीजिएगा। ये जो संसार के लिए जो राशि है, ये राशि संसार के ऊपर जो इम्पैक्ट डालने वाली है, या ये राशि का जो Rahu का एंट्रेंस रहेगी इस राशि में, संसार के ऊपर जो इम्पैक्ट डालने वाली है, इस टाइम पे बड़े एक्शंस हो सकते हैं, बड़े युद्ध हो सकते हैं, बड़ी जो नुकसान हो सकते हैं, क्योंकि Rahu एक्सपैंड करता है चीज़ों को और इतना एक्सपैंड कर देता है जो लिमिट से बाहर हो जाती है। मतलब कहने का कि आप एक ऐसा, एक ऐसा फर्श है जहां पे इतना सामान बिखर चुका है, इतने दूर तक बिखर चुका है कि इकट्ठे करते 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 18 महीने निकल जाने हैं। ये ऐसी, इसका प्रवेश ऐसा रिजल्ट लेके आएगा। Rahu एक्चुअली है क्या? Rahu आपका इस जन्म में जो प्रीवियस जन्म में आपको नहीं मिला, Rahu जिस घर में बैठा हुआ है वो आपको उस जन, उस चीज के लिए प्रवोक करता है, मुझे ये चाहिए, मुझे ये चाहिए, मुझे ये चाहिए। क्योंकि केतु जो है वो आपका प्रीवियस जन्म के एक्सपीरियंसेस हैं जो आप कर आए, और Rahu जो है वो आपको जो आप छूट गया था वो आपको इस टाइम पे जो आपको लेना है, Rahu वो पोजीशन होल्ड करता है आपकी कुंडली के अंदर। कर्मास की बात करूं तो Rahu आपको यहाँ पे वो हर डिजायर, मटेरियलिस्टिक चीजें, वो डिजायर्स जो आपकी अधूरी रह गई थी वो आपको इस टाइम पूरे इस जन्म में पूरा करने के लिए आपको प्रवोक करता है, आपको पुश करता है। सो लगन में आ रहा है, जिन बच्चों का जन्म इस डेट्स में होगा, इस 18 महीने में होगा, हालांकि, हालांकि डिग्रीकली उसके रिजल्ट्स जो है वेरी करते जाते हैं, लेकिन ये मोटा मोटा जो मैं आपको बता रहा हूँ, डिग्रीकली फर्स्ट 1 डिग्री का, 2 डिग्री का, क्योंकि ये रहता है रेट्रो। Rahu हमेशा रेट्रो चलता है, Rahu हमेशा वक्री चलता है, केतु भी वक्री चलता है। ऑब्वियसली बात है, Rahu केतु हमेशा एक, एक आपका वो मोक्ष है, एक आपका की डिजायर है, दोनों ऑपोजिट है। जिस इंसान को मोक्ष की चाह हो वो कभी डिजायर की तरफ नहीं भागता, और जिस इंसान को डिजायर का चाह हो वो कभी उसको पता ही नहीं मोक्ष होता क्या है, उसको तो इस दुनिया के चकाचौंध ने जो है वो घेरा हुआ है। Rahu चकाचौंध है दुनिया की, और वो चकाचौंध, मुझे यहाँ जाना है, मुझे वहां जाना है, मुझे यहाँ घूमना है, ये रिलीजियस मैं उसकी बात नहीं कर रहा, रिलीजियस आपके टूर, टूर की बात नहीं कर रहा, ये टूर वो होते हैं जो आपको एंजॉयमेंट देते हैं। Rahu इज एंजॉयमेंट, मुझे एंजॉय करना है टाइम को, मुझे समय को एंजॉय करना है, मुझे इस चीज़ को एंजॉय करना है, मुझे मुझे जहाज़ में बैठना है, मुझे जहाज़ खरीदना है। और छोड़िए यहाँ तक की सोच है, क्योंकि Rahu एक्सपेंशन एक्सपेंडेड प्लेनेट है, जहाँ जाएगा उस चीज़ को बड़ा करेगा। अब ये मेष पे आएगा तो ये आपकी सोच को बड़ा करेगा। मुझे तो वो बड़ी से बड़ी गाड़ी खरीदनी है, दस करोड़ की गाड़ी खरीदनी है, मुझे जहाज़ ही खरीदना है। ये इस तरह की सोच देता है Rahu. खरीद सकें या ना सकें वो आपकी कुंडली के बाकी गिरह डिसाइड करेंगे। लेकिन आफ्टर ऑल जहाज़ तो किसी ना किसी इंसान की ही है, कोई ना कोई तो इसका मालिक है ही, वो लोग लेते हैं, उनकी सोच बहुत बड़ी होती है। सो ये इस तरह की सोच का मालिक बनाता है इंसान Rahu, क्योंकि Rahu की लिमिट कोई नहीं है। जितनी चीजें हमारी पहुंच से बाहर हैं, सोच से भी बाहर है, पहुंच से बाहर है, वो Rahu है। तो राशि बड़ी एनर्जी वाली है, फर्स्ट राशि वैसे बड़ी एनर्जी वाली है, वहां Rahu आ रहा है, तो अब वो हर इम्पॉसिबल काम आप कर जाओगे जो आप सोच रहे थे। सो Rahu ये चेंजेस लेके आ रहा है। ये अपनी प्रेजेंस, Rahu अपनी प्रेजेंस दुनिया को दिखाएगा, देखने को मिलेगी। ऐसे बड़े बड़े चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे, आप सोच भी नहीं हो, आपने सोचा भी नहीं होगा कि ये भी चीज हो सकती है। ऐसे ऐसे चेंजेस Rahu अपनी प्रेजेंस दिखाएगा इस राशि में आके। सो, ये आपके जो एक छोटी सी मैंने प्रेडिक्शन, क्योंकि इस प्रेडिक्शन बहुत लंबी है, समय इतनी इजाज़त नहीं देता, तो ये प्रेडिक्शन थी Rahu की एरीज राशि में आने की। सो, आपको मैंने जैसे बताया वैसे इसको आप समझिए, इसको अंडरस्टैंड कीजिए, जो एक्शंस करने वाले हैं उसको आप कीजिए, जो भी आप पेंडिंग चल रहा था उसको आप पेंडेंसी को ख़त्म करके एक्शन के लिए रेडी हो जाइए।
तो प्रोग्राम की शुरुआत इस तरह से की थी कि आपको तैयारी करने का मौका जो है वो ज़रूर मिलेगा, तो ये मौका आपको तैयारी करने के लिए भी है, बचने के लिए भी बताया सुनील जी ने कि क्या-क्या आपको करना चाहिए, और ये भी बताया कि किस तरीके की ज़िंदगी जो है, किस तरीके का ये एरा जो है वो रहने वाला है और आपको अपनी ज़िंदगी किस तरह से रखनी है। सो, बहुत डिटेल्ड तरह से आपको बताया गया है। बातें और भी हो सकती हैं, लेकिन मोटी-मोटी जो बातें हैं सुनील जी की तरफ से आपको बता दी गई हैं। तो आज जो गुड लक रिपोर्ट आई है, जो हमारे रैंडम लकी व्यूअर निकले हैं, वो सुमेश दुग्गल हैं, ये ऑस्ट्रेलिया से हैं। ये ट्रक चलाते हैं और कह रहे हैं कि आपका जो शो है वो ट्रक चलाते चलाते मैं सुनता हूँ।
आप सुना कीजिए, आप सुना कीजिए, देखिए मत, मेरा आपसे बेनती है और हर वो इस इंसान से बेनती है, सिर्फ सुनिए। वाइल ड्राइविंग सुनना ठीक है, लेकिन देखना ठीक नहीं है।
हाँ। तो कहते हैं ट्रक चलाते चलाते सुनता हूँ, कहते हैं कि मुझे अभी एक दो ट्रक्स और लेने हैं और मैं कोशिश कर रहा हूँ, मुझे सक्सेस के लिए कोई स्टोन बताइए और मेरी गुड लक रिपोर्ट मुझे जल्दी भेज दीजिए।
जी दुग्गल जी, आपको जल्दी ही रिपोर्ट जो है वो हम यहाँ से भिजवा देंगे। आपका जो भी एनालिसिस रहेगा, आपकी जो भी पोजीशन रहेगी, ये ग्रोथ वाला टाइम आ रहा है, ये कैसे आ रहा है, ये आपको मैं बताऊंगा। इसको आप जो भी रेमेडीज बताऊंगा वो कर लीजिएगा। होपफुली अगर आप एक ट्रक आप ले सकते हैं तो नेचुरली आप और भी ले सकते हैं। सो कुंडली में देखते हैं क्या एनालिसिस है, एक्सपेंशन का टाइम कैसा है आपका, वो देख के मैं आपको लिख के जरूर भेज दूंगा।
और टिप ऑफ द डे क्या कहती है आज?
टिप ऑफ द डे आज रहेगा, जैसे अब Rahu transit कर रहा है, Rahu transit में भी थोड़ा टाइम पड़ा हुआ है, तो Rahu के लिए एक बेस्ट रेमेडी ये है। हालांकि Rahu की रेमेडी कोई पर्टिकुलर होती नहीं है, रेमेडी उस चीज़ की होती है जिस जो चीज़ हमें कभी मिले ना। केतु की रेमेडीज ज़्यादातर होती हैं, शनि की रेमेडीज होती हैं, बट Rahu इटसेल्फ एक खुद एक रेमेडी ही है। सो uh, क्या कीजिएगा, सांप, स्नेक है दरअसल Rahu, और खास करके सर है। सो, जितने भी जानवर हैं जो बिना रीढ़ के होते हैं उनको फीड कीजिए। अब वो आपको देखना है कि कौन से जानवर है, स्नेक में उसमें से एक है। अब क्वेश्चन आएगा स्नेक को फीड कैसे करें? स्नेक को फीड ऐसे करना है, आप जू में जाके फीड कर सकते हैं। आपके शहर में कहीं, हर शहर में एक जू होता ही है, तकरीबन होता है, नहीं होता तो आसपास आपको मिल जाएगा, वहाँ आप उसको जाके फीड करके आइए। वहाँ जाके फीड कीजिए, कुछ भी फीड कर सकते हैं, जो उनको वहाँ की जो गाइडलाइंस हैं, जो भी नॉर्म्स हैं, वहाँ उसके हिसाब से वहाँ उनको आप फीड कीजिए, उनको वहाँ पे करके आइए ताकि वो उनको वो आप, आपका पैसा जो है वो आपको उनको खाने के लिए यूज़ कर कर सके। इसके अलावा Rahu के लिए बेस्ट रेमेडी है ऊंचा सिरहाना मत लिया कीजिए, सोते वक्त ऊंचा सिरहाना मत लीजिए, ये ऊंचा सिरहाना आपको तंग करेगा। नंबर तीन, पुनीत जी ने एक पूछा, मैं तीन बता रहा हूँ क्योंकि बहुत हैं इसके प्रिकॉशंस, लेकिन जितने मैं अभी याद आ रहे हैं मैं बता रहा हूँ आपको। बेड पे खाना मत खाइएगा, बेड पे खाना खाना Rahu खराब करना, अपने एक्सपेंसेस को बढ़ाना, इनकम को लेस करना। दूसरा घर इनकम, बारहवां घर आपका बेड, आप खा रहे हैं बेड के ऊपर बैठ के खाना, Rahu करेगा एक्ट। Rahu क्या करेगा? Rahu के आपके इनकम को कम करेगा और आपके खर्चों को बढ़ा देगा। आप अपने खर्चों को कहाँ लेके जा रहे हैं? बारहवें घर में, एक्सपेंडिचर्स में। सो एक्सपेंडिचर्स बढ़ते जाएंगे, आपके खर्चे बढ़ते जाएंगे, इनकम कम होती जाएगी। बेड पे खाना खाना छोड़ दीजिए। और जो पढ़ने वाले बच्चे हैं, जो स्टडी करते हैं, उनको तो बिल्कुल भी बेड पे मत बैठाइए, कंसंट्रेशन खराब हो जाएगी, फोकस खराब हो जाएगा, जो याद करेंगे वो टाइम पे जाके भूल जाएंगे। इसीलिए मना करता हूं, बेड पे बैठ के खाना मत खाया कीजिए।
तो ये Astro OPD है, एक टिप मांगने पे यहाँ तीन तीन मिलती हैं। और अल्टीमेट मोटिव क्या है, क्या चाहते हैं सुनील जी कि खुशियां जो हैं वो बरकरार रहनी चाहिए, दिक्कत कहीं भी नहीं रहनी चाहिए, और जो दिक्कत है भी तो हारना नहीं है, उसको सॉल्व करना है। तो अब ध्यान रखिए। धन्यवाद।